स्टूडेंट हम स्टार्ट कर रहे हैं class seventh science chapter 3 fibre to fabric. इस चैप्टर में अभी तक हम काफ़ी कुछ देख चुके हैं। हमने वूल जो है वो किस तरह से प्रोडक्ट किया, प्रोडक्शन होता है, किस तरह से उसे पूरा एक वूल से वूल यान में कन्वर्ट किया जाता है, वूल फाइबर से वूल यान में कन्वर्ट किया जाता है, वो पूरी प्रोसेस देखी। और उसके बाद हमने स्टार्ट किया था सिल्क फाइबर्स के बारे में, तो सिल्क मॉथ से किस तरह से सिल्क के फाइबर्स जो हैं वो निकाले जाते हैं, वो प्रोसेस हम देख रहे थे। अगर आपने वो हमारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके हमारे वीडियोस देख सकते हैं। आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं, हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट जो है वो मिलती रहे। आज हम आगे इसी में स्टार्ट कर रहे हैं सिल्क प्रोडक्शन में, तो नेक्स्ट जो आ रहा है वो फ्रॉम कोकून टू सिल्क। हमने देखा था कि जो सिल्क मॉथ की लाइफ साइकिल है, सबसे पहले उसमें जो था वो सिल्क मॉथ ने, फीमेल सिल्क मॉथ ने एग ले किए थे ऑन द मलबरी लीव्स, और एग ले करने के बाद जो है वो उसमें नेक्स्ट स्टेप जो आई थी वो कैटरपिलर की आई थी। कैटरपिलर के बाद देन द प्यूपा फॉर्मेशन हुआ था। After the formation of pupa it convert into the cocoon, और कोकून ही वो स्टेज होती है जहाँ से सिल्क थ्रेड जो है वो निकाला जाता है, रेयर्ड किया जाता है। तो किस तरह से वो किया जाता है, तो हम यहाँ देख रहे हैं rearing of silk worms. A female silk moth lays hundreds of eggs at a time. एक फीमेल सिल्क मॉथ जो होती है एक बार में हंड्रेड ऑफ लैक्स, मतलब एग्स, सॉरी, काफ़ी सारे एग जो है वो एक बार में ले करती है। The eggs are stored carefully on strips of cloth और paper and sold to silk worm farmer. In egg को क्या किया जाता है, बहुत ही केयरफुली स्टोर किया जाता है, रखा जाता है पेपर या क्लॉथ पे, और जो सिल्क वर्म फार्मर्स होते हैं, जो इनका प्रोडक्शन करते हैं, जो इनको देखरेख करते हैं, उन्हें ये आ, दे बेच दिया जाता है। Then the farmers keep eggs under hygienic condition. अब इनको ये जो फार्मर्स होते हैं बहुत ही हाइजेनिक कंडीशन में रखते हैं, ध्यान रखते हैं इनका, and under suitable condition of the temperature and humidity. और टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी की सुटेबल कंडीशन होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी वो लाइफ साइकिल कंप्लीट हो पाएगी, नहीं तो वो वहीं रह जाएगी। The eggs are warm to a suitable temperature for the larva to hatch from eggs. अब क्या किया जाता है, एग्स को एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे गर्म किया जाता है ताकि वो जो है वो किस में कन्वर्ट हो सके, लार्वा में, है ना। और this is done when mulberry trees, ये कहाँ किया जा रहा है, मलबरी ट्रीज पे। Bear a fresh crop of leaves. The larva called caterpillar are silkworm, eat day and night and increase enormously in size. अब ये जो है ये लार्वा किस पे फीड करता है, इस कैटरपिलर पे, सॉरी मलबरी लीव्स पे फीड करता है, तो इसीलिए इनको इसी मलबरी लीव्स पे रखा जाता है ताकि वो फीड करें और साइज़ में ये बढ़ते जाते हैं कंटिन्यू फीड करके, और फिर कन्वर्ट हो जाते हैं ये कोकून में, है ना। अब यहाँ पर ये जो है The larva are kept in clean bamboo trays along with a freshly chopped mulberry leaves. अब इस लार्वा को साफ बैम्बू की ट्री पर रखा जाता है, किसके साथ? फ्रेशली चॉप्ड जो मलबरी लीव्स होती हैं उनको छोटे छोटे पीसेस करके और उसके साथ रखा जाता है। After 25 to 30 days the caterpillar starts eating and move to a tiny chamber of bamboo in the tray to spin cocoon. कुछ समय बाद क्या होता है, ये स्टॉप कर देते हैं, खाना स्टॉप कर देते हैं, ईटिंग स्टॉप कर देते हैं और जो छोटे छोटे चैम्बर बने हुए रहते हैं बैम्बू के, उसके अंदर जाके कोकून में कन्वर्ट हो जाते हैं। स्मॉल रैक्स और ट्विक्स में be provided in the trays to which cocoon gets attach. छोटी छोटी सी रैक या ट्विक्स ऐसे बना दिए जाते हैं ट्रे में जिसमें कि ये कोकून जाकर अटैच्ड हो जाते हैं। The caterpillar or silk worm spin the cocoon inside which develop to silk moth. अब ये जो कैटरपिलर है या सिल्क वॉर्म है, ये वहाँ क्या होगा, कोकून में कन्वर्ट होता है और यही कोकून जो है ये किसमें कन्वर्ट होता है, सिल्क मोथ में। बट उसके पहले ही क्या कर दिया जाता है, उसको सिल्क उससे निकाल लिया जाता है। ठीक है, अब ये देखिए यहाँ पर ये कुछ बताया गया है डिस्कवरी ऑफ सिल्क के बारे में। The exact time of silk is perhaps unknown, एकदम पता नहीं है कब हुई थी। According to an old Chinese legend the empress Sai Lung Chai was asked by the emperor Huang Tai to find the cause of damage of the mulberry trees growing in the garden. मतलब ऐसा माना जाता है कि एक राजा जो था उसने अपने उसमें देखा कि जो मलबरी लीव्स हैं वो इतनी ज़्यादा डैमेज क्यों हो रही है। तो जब उन्होंने देखा तो उसमें देखा एक छोटे-छोटे कीड़े जो हैं वो मलबरी लीव्स उसे खा रहे हैं। उन्होंने फिर ये भी देखा कि वो उनके जो कोकून है उसके आसपास क्या है, एक शाइनी धागा जैसा दिखाई दे रहा है, चमकदार। Accidentally a cocoon dropped into her cup of tea, और अचानक क्या हुआ, वो जो कोकून थे वो उसके चाय के कप में आ गए। And tangle of delicate thread separate from the cocoon, और एकदम से वो धागे का जो गुच्छा था है ना, वो उससे अलग हो गया। और silk industry began in China was kept in closely guarded secreted by the hundreds of year. और इस तरह से अचानक सिल्क के बारे में पता लगा था, बट चाइनीज चाइना ने ये बात कई सालों तक, कई सौ सालों तक इसका सीक्रेट जो है छुपा के रखा था, क्योंकि वो एक्सपोर्ट करता था और काफ़ी उसे प्रॉफिट होता था, है ना। Later on traders and travellers introduce silk to the other countries. बाद में फिर जो दूसरे लोग थे ट्रेडर्स, मतलब जो खरीदार वगैरह और जो ट्रैवलर्स घूमने वाले, उन्होंने फिर पता लगाया और ये जो कहलाता है ये पूरा क्या कहलाता है, सिल्क रूट कहलाता है। मतलब इस तरह से सिल्क किस तरह से फॉर्म होता है ये पता लगा, और ये जो होता है ये पूरा सिल्क रूट होता है। तो इस तरह से ये जो था ये सिल्क के बारे में पता लगा। और आज भी जो चाइना है वो नंबर वन पोजीशन पर है सिल्क प्रोडक्शन में। सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो होता है सिल्क का वो कहाँ होता है? चाइना में ही होता है। उसके बाद फिर हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो स्टार्ट है इसी में आगे हम वो देख रहे थे प्रोसेसिंग ऑफ सिल्क। सिल्क किस तरह से फिर प्रोसेस मतलब अब कन्वर्ट किया जाएगा। अब pile of cocoons is used for obtaining silk fibres, है ना। एक मतलब पाइल मतलब एक ऐसे लंबी वो मतलब एक के ऊपर एक कोकून्स जो इस तरह से यूज़ किए जाते हैं। The cocoons are kept under the sun और बॉइल्ड और एक्सपोज्ड टू स्टीम। इन्हें क्या किया जाता है, सन के उसमें डायरेक्ट ले आए या फिर बॉईल किया जाता है या स्टीम में एक्सपोज्ड किया जाता है ना, गर्म किसी भी तरह से किया जाता है। The silk fibre are separate out, और उसमें से सिल्क फाइबर जो है वो बाहर निकल के आ जाते हैं, उस कोकून में से सिल्क फाइबर बाहर आ जाते हैं। The process of taking out threads from the cocoon for use as silk is called reeling the silk. अब ये जो प्रोसेस पूरी कहलाती है, है ना, यूज सिल्क की, वो क्या कहलाती है, रीलिंग ऑफ सिल्क कहलाती है। सिल्क जो पूरी थ्रेड कोकून से पूरा सिल्क फाइबर बनाने की जो प्रोसेस होती है वो रीलिंग ऑफ द सिल्क कहलाती है। Reeling is done in special machine. ये जो रीलिंग की प्रोसेस होती है ये एक पर्टिकुलर टाइप की मशीन से, स्पेशल मशीन से की जाती है। Which unwind the threads और fibres of silk from the cocoon, जो कि क्या करते हैं, इन कोकून में से सिल्क फाइबर्स को अलग कर देते हैं, डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। Silk fibres are then spun into the silk thread, और ये जो सिल्क फाइबर हैं ये किसमें कन्वर्ट होते हैं, सिल्क थ्रेड में, और इनसे फिर जो है वो सिल्क के कपड़े जो है बनाए जाते हैं, साड़ी है, दूसरे कुछ मटेरियल है, तो वो सब चीज़ें जो है बनाई जाती है। इस तरह से जो है सिल्क से, सिल्क मॉथ से सिल्क का प्रोडक्शन किया जाता है और शीप से मेनली वूल का प्रोडक्शन किया जाता है। उम्मीद करती हूँ आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको कोई भी डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप मुझसे मैसेज करके, कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much.